रियल और ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि आपको नया अपडेट मिलता रहे। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं लिपिड प्रोफाइल टेस्ट की, जिसको जिसको कोलेस्ट्रॉल के लिए किया जाता है। तो शरीर में कोलेस्ट्रॉल कितना है उसके लिए लिपिड प्रोफाइल टेस्ट किया जाता है। तो देखिए, कोलेस्ट्रॉल ज़रूरी मटेरियल भी है, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाए तब दिक्कत क्रिएट करेगा। कोलेस्ट्रॉल ज़रूरी है ताकि सेल ठीक से काम कर सके, क्योंकि जो एनिमल सेल है ना, उसमें सेल वाल तो पाई नहीं जाती, प्लांट सेल में सेल वाल पाई जाती है। यानी एनिमल सेल बिना सेल वाल के ठीक से काम करती रहे, इसके लिए ज़रूरी है कोलेस्ट्रॉल का नॉर्मल लेवल पर बने रहना। तो कोलेस्ट्रॉल का नॉर्मल लेवल के लिए लिपिड प्रोफाइल टेस्ट किया जाता है। तो इसमें चार टाइप्स के पैरामीटर्स को चेक किया जाता है। तो पहला है एलडीएल, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, इसका स्तर 70 से 120 मिलीग्राम पर डेसीलीटर के आसपास रहे। जितना कम रहेगा उतना अच्छा होगा, क्योंकि एलडीएल को ही बैड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं। तो लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन का स्तर 70 से 120 मिलीग्राम पर 100 एमएल होना चाहिए। एक डेसीलीटर मतलब 100 एमएल होता है। तो जितना कम रहेगा, मतलब 70 की तरफ रहे, 120 की तरफ नहीं ना, तो जितना कम रहेगा एलडीएल उतना अच्छा है। दूसरा है HDL, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन का स्तर 40 से 60 मिलीग्राम पर डेसीलीटर या इससे ज़्यादा होना चाहिए। HDL को ही गुड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं, यानी LDL को बैड कोलेस्ट्रॉल और HDL को गुड कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं। तो ये जितना ज़्यादा रहेगा उतना अच्छा है। तो ये दूसरा पैरामीटर है लिपिड प्रोफाइल टेस्ट का। तो HDL ज़्यादा होना चाहिए और LDL कम होना चाहिए, और इन दोनों को एक साथ मिलाकर, यानी LDL और HDL दोनों को, यानी कुल कोलेस्ट्रॉल का स्तर 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर या इससे कम ही होना चाहिए, अन्यथा कोलेस्ट्रॉल दिक्कत क्रिएट करेगा स्वास्थ्य के लिए। तो देखिए, जो टोटल कोलेस्ट्रॉल है लिपिड प्रोफाइल टेस्ट का तीसरा पैरामीटर्स है। तो दोनों कोलेस्ट्रॉल को मिलाकर 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर या इससे कम ही होना चाहिए, तब आपके लिए अच्छी साइन है। और चौथा पैरामीटर्स की बात करें तो चौथा पैरामीटर्स होता है Triglycerides. ट्राइग्लिसराइड का स्तर 10 से 150 के बीच होना चाहिए। जितना कम रहेगा, यानी 150 की तरफ ना रहे, 10 की तरफ रहे, यानी 15, 20, 25 रहे, तो उतना अच्छा माना जाता है। तो Triglycerides का स्तर जितना कम रहेगा उतना अच्छा रहेगा स्वास्थ्य के लिए, पूरी मेटाबॉलिक प्रोसेस ठीक से चलती रहेगी। तो इस तरह से लिपिड प्रोफाइल टेस्ट को आप अपने से समझ सकते हैं और उसके जो रिजल्ट हैं कि दिक्कत वाला है कि कम दिक्कत वाला, आप उसको समझ सकते हैं। तो इस तरह से ये जानकारी आपको काम की लगी, ठीक समझ में आई तो इस वीडियो को लाइक करें और फ्रेंड्स को भी शेयर।